नमस्कार उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा आयोजित एक और कहानी कभीता और निवन्द प्रतियोगिता में प्रतिभागिता सुनिश्चित करके आप हजारों के इनाम हासिल कर सकते हैं चलिए इसका बीवरण जान लेतें कहानी कभीता एबं निवन प्रतीयोगिता प्रथम पुरसकार 7.000 रुपे बित्य पुरसकार 5.000 रुपे तृत्य पुरसकार 4.000 रुपे सांत्वनना पुरसकार संक्या दो 2.000 उत्तर प्रदेश हिंदी संस्थान राश्री पुर्षोत्तम दास टंडन हिंदी भवन छे महात्मा गांधी मार्ग हजरत गंच लखनौ कहानी कवीता एवं निवन प्रतियोगिता युबा रचना कारो तो निवंतम उम्र जो है 18 बर्स और अधिकतम उम्र 30 बर्स को प्रोसाहि निवन प्रतियोगिता हे थू प्रविस्थिया आंतरित है कहानी कवीता निवंद तीन परतियों में कंप्यूटर टाइप A4 आकार में भेजनी होगी मत्लिए A4 साइच के पेपर पर बेजनी होगी कहानी अधिक्तम 25 सो शब्द का एक और टंकित होगा कहानी कविता भारती समाजिक सांस्कृतिक मुल्यों पर केंद्रित होनी चाहिए कहानी कविता निबंद पर सिर्शक के अतिरिक लेकक का नाम वपता अंकित नहीं होना चाहिए अलग प्रिष्ट पर कहानी कविता निबंद के सिर्शक के साथ प्रतिभागी का नाम पता दूर्भा संख्या सहीथ हाई स्कूल प्रमाण पत्र की चाय प्रती एज बेरिफिकेशन के लिए लगाना अनिवारी है, सलगन करना अनिवारी है अधिक जानकारी के लिए प्रभारी प्रोसाहन डॉक्टर अमिता दुबे की दूर्भा संक्या तो मैंने इसको यहाँ पे अंडरलाइन कर दिया है आप चाय तो इसका स्कूल ले सकते हैं पर संपर कर सकते हैं प्रभिष्टी भेजने की अंतिम्तिती प्लीज ध्यान दिजेगा 9 अक्टूबर 2020 है प्रभिष्टिया दिन्निदेशक उत्तर प्रदेश हिंदी संस्तान राश्री पुर्शोत्तम डास्टंडन हिंदी भवन एड्रेस टॉप पे भी लिखा हुआ है लेकिन फिर भी आप यहां ध्यान दिजेगा कि महात्मा गांधी मार्ग हजरत गंच लकनोव 226001 के पते पर भेजी जाएगी प्रभिष्टी के लिफापे पर कहानी कभीता निबंद प्रतियोगिता लिखना अनिवार ये है प्लीज ध्यान दिजेगा तो उमीद है कि आपको ये जानकारी बहुत पसंद आई होगी तो प्लीज अपना फीड़बर कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और इस वीडियो को प्लीज जादा से जादा लाइक करें जादा से जादा शेयर करें और ऐसी ही informative वीडियो समय समय पर जानने के लिए ग्याद करने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले और न्यू वीडियो की notification के लिए बेल आइकन को भी जरूर प्रेस करें तो मिलते हैं फिर एक न्यू इंफोर्मेटिव एफ़र्ट के साथ तिल देन ओकी बाई कीप स्माइलिंग फोरेबर